Hello everyone, Raman's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी पिन्नी की रेसिपी। देखिए, पैन मैंने हीट कर लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ डेढ़ कप घी। घी को हम अच्छी तरीके से मेल्ट होने देंगे। जैसे ही हमारा घी मेल्ट हो जाएगा और थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें डालेंगे ढाई कप आटा। देखिए, इसे मैंने मिक्स कर लिया है दो कप आटे को। इसको मिक्स करने से अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। इसको मिक्स करने के बाद मैं आधा कप आटा और डाल रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। ऐसे मैंने ढाई कप आटा डाला है। 20 मिनट तक इसको इसी तरह लो फ्लेम पर हम हिलाते रहेंगे और भूनते रहेंगे। 20 मिनट तक इस तक चलाने के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा आटा पक चुका है। अब इसमें मैंने डाल दिया है 200 ग्राम खोया। इसे भी अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए। जैसे ही हमारा खोया पूरा मिक्स हो जाएगा आटे में, देखिए इस तरीके से अच्छे से मिक्स करते जाएं। जैसे ही खोया पूरा मिक्स हो जाएगा, देखिए जो थोड़ा थोड़ा बाकी है उसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। कि देखिए हमारा खोया पूरा आटे में मिक्स हो चुका है। अब गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। अब इसे मैं ठंडा करने के लिए रख रही हूँ। इसे एक थाली में खाली कर लेंगे। किसी भी बड़ी प्लेट या थाली में हम इस आटे को खाली कर लेते हैं और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा करने के लिए रख देंगे। देखिए ये थाली में मैं इसको खाली कर लेती हूँ। इस तरीके से इसको फैला देते हैं ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए। देखिए इसे इस तरीके से पूरी थाली में मैं फैला दे रही हूँ ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक ये पैन मैंने थोड़ा सा और हीट करा है। मैंने इसमें दो चम्मच घी डालकर सारे ड्राई फ्रूट्स कट कर लिए थे, अच्छी तरीके से चॉप कर लिए थे और इसको सेक ले रही हूँ। दो मिनट तक ये ड्राई फ्रूट सेक लेंगे। उसके बाद ये जो हमारा आटा है इसमें मैंने ये सारे ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं। इस ड्राई फ्रूट्स को मैं पीस कर डाल रही हूँ। इसके बाद मैं इसे पीस लूँगी। आप चाहें तो ऐसे भी डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने एक कप शक्कर अच्छे से पीस ली थी और इस मैंने आटे में डाल दी है और उसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। और ये जो हमारी पिन्नी वाला आटा है तैयार हो गया है। अब ये जो पिन्नी वाला आटा है इसके हम अच्छे तरीके से लड्डू बना लेंगे। देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसके लड्डू बना लेते हैं। देखिए इसे अच्छे से बनाते जाइए, प्रॉपर शेप देते जाएं। इस तरीके से आप सारे लड्डू तैयार कर लें। देखिए इस तरीके से मैं सारे लड्डू तैयार कर लूँगी। इसे अच्छे तरीके से प्रेस करके गोल शेप देते जाएंगे।
मात्र आधे घंटे में ये जो हमारा पिन्नी है तैयार हो जाती है, आटा भी भुन जाता है और ये पिन्नी तैयार हो जाती है। अगर आप मावे का वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी, आप वो भी देख सकते हैं। देखिए, इसे इस तरीके से बना लीजिए। इसी तरीके से मैंने ये सारे लड्डू बना लिए थे। अगर ये आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि जो मेरे लेटेस्ट वीडियोस आएंगे आपको वो नोटिफिकेशन मिल सके। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक बटन ज़रूर दबाएं। अगर आप चाहते हैं मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर, तो आप फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much for watching. Please do hit the bell icon.